पूरक कोण के त्रिकोणमितीय अनुपातों का उपयोग। आइए हम यह देखें कि पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों की सहायता से त्रिकोणमिति सारणी का बिना प्रयोग किए मान कैसे ज्ञात करते हैं। क्या उन कोणों के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात पता करना सरल नहीं है? हम इनका उपयोग कर सकते हैं, जैसे थीटा बराबर 31 डिग्री या फिर 13 डिग्री और फाई बराबर 20 डिग्री या 43 डिग्री आदि। अब हम 2 times sine 30 degree divided by cos 60 degree का मान त्रिकोणमिति सारणी का प्रयोग किए बगैर ही ज्ञात करके देखते हैं। चलिए हम एक प्रश्न लेते हैं। 2 sine 30 degree upon cos 60 degree और इसका मान हम त्रिकोणमिति सारणी का प्रयोग किए बिना ही ज्ञात करते हैं। इसके लिए देखिए 2 sine 30 degree upon cos 60 degree में cos 60 degree को हम और क्या लिख सकते हैं? यहाँ पर पूरक कोण के जो त्रिकोणमितीय अनुपात हमने देखे थे उसमें हमने देखा है कि cos 90 degree minus theta बराबर होता है sin theta. तो उस हिसाब से यदि हम इसे लिखना चाहें 2 sine 30 degree upon cos को, cos के बाद जो 60 डिग्री है उसको हम किस प्रकार लिख सकते हैं? हम इसे चाहें तो 90 डिग्री माइनस 30 डिग्री भी लिख सकते हैं, क्योंकि 90 डिग्री माइनस 30 डिग्री हमें मिलेगा 60 डिग्री। अब यदि पूरक कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात के इस मान से हम इसकी तुलना करें इस संबंध से, तो आप देखें थीटा के स्थान पर यहाँ लिखा हुआ है 30 डिग्री, तो इसका रिजल्टेंट क्या मिलेगा हमको, क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पर? साइन थीटा के स्थान पर क्योंकि 30 डिग्री है तो हम इसे लिखेंगे साइन 30 डिग्री। तो हमें मिला cos 90 degree minus 30 degree is equal to sine 30 degree. इसका हम यहाँ पे उपयोग कर सकते हैं, तो हम लिखेंगे sine 30 degree 2 times sine 30 degree upon cos 90 degree minus 30 degree के स्थान पर लिखेंगे साइन 30 डिग्री। तो ये हो गया साइन 30 डिग्री। अब इसे हल करने पर आपको क्या मिलेगा? 2। तो 2 sine 30 degree upon cos 60 degree का जो मान है वो बिना त्रिकोणमितीय सारणी का प्रयोग किए बिना हमने प्राप्त किया 2। इस प्रकार ये हल हुआ। चलिए आगे देखते हैं। चलिए इसी प्रकार एक और प्रश्न लेते हैं। 3 tan 15 degree upon cot 75 degree.
इसे भी हल करते हैं बिना त्रिकोणमिति सारणी का प्रयोग किए बिना। तो इसे ले लेते हैं three times tan fifteen degree upon cot seventy five degree. और ये हमें देखना होगा कि कॉट 75 डिग्री को हम और कैसे लिख सकते हैं। इसे हम हम चाहते हैं कि ये त्रिकोणमितीय अनुपात जो है वो समान हो जाए ताकि इन्हें हल किया जा सके, इसलिए हम इसे इस प्रकार से लिखते हैं। 75 डिग्री को लिखा जा सकता है 90 डिग्री माइनस 15 डिग्री। इससे क्या हुआ, कोण समान हो गए। अब देखिए फिर से पूरक कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात से हम जानते हैं कि cot 90 degree minus theta is equal to होता है टेन थीटा। और यहाँ पर यदि थीटा का मान ले लिया जाए 15 डिग्री तो ये हो जाएगा आपका टेन फिफ्टीन डिग्री। तो अब आप इसे इस प्रकार लिख सकते हैं three tan fifteen degree upon cot 90 degree minus fifteen degree को लिखा जा सकता है टेन फिफ्टीन डिग्री। तो हमने इसे यहाँ लिख दिया टेन फिफ्टीन डिग्री और इसलिए ये हल होकर हमें देगा थ्री। तो इस प्रश्न का भी हमने यहाँ पर हल प्राप्त कर लिया।